प्रश्न, भारत में किस क्षेत्र में सार्वजनिक क्षेत्र सबसे ज्यादा प्रभावशाली है? आपका ऑप्शन है ए सावधि उधार देने वाली संगठित वित्तीय संस्थाएं, बी परिवहन, सी वाणिज्यिक बैंकिंग, डी इस्पात उत्पादन। आपका सही उत्तर है वाणिज्यिक बैंकिंग। प्रश्न, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज सोने और में कमोडिटी डेरिवेटिव अनुबंध शुरू करने वाला भारत का पहला स्टॉक एक्सचेंज बन गया। आपका ऑप्शन है ए प्लेटिनम, बी चांदी, सी हीरा, डी इक्विटी। आपका सही उत्तर है चांदी। प्रश्न, सरकार द्वारा प्रतिबंधों एवं बाधाओं के उन्मूलन को क्या कहते हैं? आपका ऑप्शन है ए वैश्वीकरण, बी निजीकरण, सी उदारीकरण, डी द्विपक्षीय समझौता। आपका सही उत्तर है उदारीकरण। प्रश्न, मिश्रित अर्थव्यवस्था मुख्यतः किसके द्वारा कार्य करती है? आपका ऑप्शन है ए बाजार तंत्र, बी केंद्रीय वितरण मशीनरी, सी सरकारी नीतियों से निर्देशित बाजार तंत्र, डी सरकार हिस्सेदारी एवं योजना बाजार तंत्र। आपका सही उत्तर है सरकार हिस्सेदारी एवं योजना बाजार तंत्र। प्रश्न, सरकार को किसानों द्वारा पानी का भुगतान प्रदान करना दर्शाता है। आपका ऑप्शन है ए मध्यवर्ती खपत, बी अंतिम खपत, सी निश्चित निवेश, डी इन्वेंटरी निवेश। आपका सही उत्तर है मध्यवर्ती खपत। प्रश्न, कीमत की न्यूनतम सीमा है। आपका ऑप्शन है ए अधिकतम वैधानिक कीमत, बी निम्नतम वैधानिक कीमत, सी वह कीमत जिस पर मांग और आपूर्ति बराबर हो, डी वह कीमत जिस पर मांग की लोच तथा आपूर्ति की लोच बराबर हो। आपका सही उत्तर है निम्नतम वैधानिक कीमत। प्रश्न, निम्न में से कौन सा अल्पाधिकार बाजार की परिभाषा के अनुसार अल्पाधिकार बाजार का निकटतम अनुरूप है? आपका ऑप्शन है ए सिगरेट उद्योग, बी नाई की दुकान, सी पेट्रोल पंप, डी गेहूं उत्पादक किसान। आपका सही उत्तर है सिगरेट उद्योग। प्रश्न, निम्नलिखित संक्षेपों में से कौन भारत में खुदरा भुगतान और निपटान प्रणाली के संचालन के लिए मुख्य रूप से एक छत्र संगठन है? आपका ऑप्शन है A N P C I, B NABARD, C SIDBI, D I R D A I. आपका सही उत्तर है एन पी सी आई। प्रश्न, निम्नलिखित में से किन उधारकर्ताओं को संपार्श्विक की कमी के समस्या को दूर करने में मदद करता है? आपका ऑप्शन है ए गैर सरकारी संगठन, बी दबाव समूह, सी स्वयं सहायता समूह, डी सिविल सोसाइटी। आपका सही उत्तर है स्वयं सहायता समूह।
प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा मद भारत के चालू खाता शेष को प्रत्यक्ष तौर पर प्रभावित नहीं करता है? आपका ऑप्शन है ए व्यापार अंतर, बी विदेश में शुद्ध आय, सी विदेशी सहायता, डी राजस्व आय। आपका सही उत्तर है राजस्व आय।